नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज Bhindi Masala Fry की रेसिपी लेके आ गई हूँ, जो बिल्कुल कलरफुल और बहुत टेस्टी और घर के एकदम बेसिक मसाले से बनाए हैं। चलिए रेसिपी देख लेते हैं। Bhindi Masala Fry बनाने के लिए चाहिए हमें भिंडी, जो 500 ग्राम में भिंडी ली हूँ, उसको धो के अच्छे से सुखा के मैं काट ली हूँ ऐसे। उसके बाद हमें चाहिए दो प्याज, जो मैं बारीक बारीक काट ली हूँ, दो से तीन हरी मिर्च, सात से आठ कली लहसुन यहाँ मैं ले ली हूँ, मेथी दाना ली हूँ। यहाँ आप जीरा का तड़का लगा सकते हैं। कढ़ाई लेंगे जो बिल्कुल खुला हो। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो मेथी दाना ऐड करेंगे। मेथी दाना थोड़ा कलर चेंज करेगा तो लहसुन ऐड कर देंगे। और कोशिश करिए कि लोहे की कढ़ाई में बनाइए और खुले बर्तन में बनाइए। उसके बाद यहाँ प्याज ऐड कर देंगे और प्याज भिंडी में ज़रूर ऐड करिए कि मिठास भी होता है और कुरकुरी भी होती है। प्याज और भिंडी दोनों साथ में भूनेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे कि तेल की कोटिंग अच्छे से सब पे लग जाए तो आपकी भिंडी बिल्कुल कुरकुरी और बहुत अच्छी बनेगी, चिपचिपी नहीं बनेगी। तो इस तरह से Bhindi Masala Fry बनाया जाता है। नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। और एक आप लोगों से प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो आप लोग को थोड़ी भी अच्छी लगती है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। जो लोग नए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। हाफ स्पून यहाँ ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाफ स्पून ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स। आप चिली फ्लेक्स के जगह पे कुटी हुई लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। हाफ स्पून ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर। हाफ स्पून यहाँ ऐड करेंगे गरम मसाला। एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया powder. Amchur powder half spoon add करेंगे। अमचूर पाउडर से बहुत अच्छा स्वाद आता है। और मसाले की क्वांटिटी बिल्कुल कम रखनी है, ज़्यादा नहीं रखनी है, क्योंकि सूखी चिली फ्लेक्स भी डाले हैं, लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किए हैं, हरी मिर्च, इसलिए थोड़ा-थोड़ा ही ऐड करना है। देखिए बन के कितना अच्छा तैयार हुआ है। ऐसे ही कुछ बन के फाइनल लुक दिखेगा अपनी भिंडी फ्राई मसाला की। चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। तो इस रेसिपी से एक ट्राई तो बनता है। देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। इसको फुलके, पराठे, राइस, दाल किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और आप लोग मेरी वीडियो कहाँ से देखते हैं कमेंट में ज़रूर बताइए।